हेलो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। तो आज हम बनाने वाले हैं आलू और सेंगरी की बहुत ही टेस्टी सी सब्ज़ी, जो कि खाने में तो बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, उतनी ही गुणकारी और लाभकारी भी है। इस वक्त सेंगरी आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएंगी। तो चलिए देखते हैं किस तरह बनाते हैं आलू और सेंगरी की सब्ज़ी। तो आलू और सेंगरी की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम सेंगरी को इस तरह से छोटा-छोटा काट लेंगे। हमें इसको ज़्यादा बड़ा काटना नहीं है। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट भी ज़रूर करिएगा। और पूरा पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत thank you. उसके बाद हम यहाँ पे आलू को भी काट लेंगे। तो आलू को हमें ना ज़्यादा बड़ा काटना है और ना ही ज़्यादा छोटा। आप एक आलू में से चार या छः पीस बना लें ज़्यादा से ज़्यादा। जो सब्जियां काटने के बाद हम यहाँ पे अच्छे से सब्जियों को एक से दो बार धो लेंगे ताकि इनमें जितनी भी गंदगी है वो सारी निकल जाए। सब्जियां धोने के बाद मैंने तड़के के लिए यहाँ पे लिया है दो हरी मिर्च हैं जिनको मैंने कट कर लिया है, ज़ीरा लिया है आधा चम्मच, एक इंच अदरक का टुकड़ा कट करके लिया है, साथ ही दो सूखी हुई लाल मिर्च ली है। मसाला में मैंने यहाँ पे लिया एक चम्मच हल्दी, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर लिया है। अगर आप लहसुन प्याज खा सक खाते हैं तो डाल सकते हैं, पर बिना लहसुन प्याज के भी ये सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनेगी। उसके बाद हम मैंने यहाँ पे कढ़ाई में लिया है दो चम्मच सरसों का तेल। उसको अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। जब ऑयल हमारा एकदम अच्छे से गर्म हो जाए तब हम डालेंगे ज़ीरा, लाल मिर्च, साथ ही डाल देंगे अदरक और कटी हुई हरी मिर्च। सारा मसाला डालने के बाद अब हम इसको अच्छे से भून लेंगे। जैसे ही हमारा तड़का अच्छे से भुन जाएगा हम इसमें डालेंगे कटी हुई सब्ज़ी और उसको चलाते हुए लगातार भून लेना है हमको। फिर बाद में हम इसमें सारे मसाले ऐड कर देंगे और अच्छे से एक मिनट मसाले को भून लेंगे ताकि मसाला जो है अच्छे से भुन जाए और सब्जी में अच्छे से मिल जाए। मसाला भूनने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे लास्ट में नमक और इसको अच्छे से मिला लेंगे। ये बहुत ही सब्जी अच्छी बनती है, आप बनाकर ज़रूर देखिएगा। और लास्ट में हमें इसमें ऐड करना है एक कप पानी, क्योंकि ये सूखी बनती है सब्ज़ी तो हम ज़्यादा पानी ऐड नहीं करेंगे। बस एक कप पानी ऐड करने के बाद इसको अच्छे से चला देंगे और दो से तीन मिनट ढक के रख देंगे। तो देखिए दो से तीन मिनट बाद हमारी जो सब्ज़ी है वो बनकर एकदम तैयार हो चुकी है। तो हम इसमें डाल देंगे कटा हुआ हरा धनिया और इसको एक बार अच्छे से चला देंगे। तो हमारी जो सब्ज़ी है फाइनली बनकर तैयार हो चुकी है। देखिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रही है।
आप ज़रूर बनाइएगा क्योंकि इस वक्त काफ़ी अच्छी अच्छी सिंगरी जो है बाज़ार में मिल जाएंगी आसानी से। तो देखिए कितनी अच्छी लग रही है, हम आपको सर्व करके दिखा रहे हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है। इस तरह से बनाइएगा, सब ज़रूर खाएंगे और सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो आज की वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। उम्मीद है पसंद आई होगी। पसंद आई है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करिएगा हमारे मोटिवेशन के लिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, हमें सपोर्ट करिए। साथ ही बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा ताकि जो भी हम नई वीडियो अपलोड करें सबसे पहले आपको मिल सके। तो मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।